भगवान शंकर के ऊपर चढ़ाए जाने वाले बेलपत्र के पत्ते और फल कितने गुणकारी होते हैं और ढेरों बीमारियों को ख़त्म कर सकते हैं। तो भगवान शंकर ने कहीं ना कहीं इशारा कर दिया था कि आप इसको खाने में यूज़ करें। तो आज मैं उसी फल का शरबत कैसे बनाते हैं, जूस कैसे बनाते हैं वो बताने वाली हूँ। सबसे पहले हम बेलपत्र का फल लेंगे और उसको थोड़ा सा तोड़ के, इसके ऊपर एक हार्ड शेल होता है, आपको उसको तोड़ना है और फिर उसके अंदर का जो ये गुदा है आप देख रहे हैं, ये काफ़ी पका हुआ होता है और काफ़ी सॉफ्ट होता है, तो चम्मच से आराम से ये निकल जाएगा। ऐसे करके आपको सारा गुदा आप एक बर्तन में निकाल लें और बड़ी इजीली निकल जाएगा, मतलब इसमें कोई परेशानी आपको नहीं होगी। और उसके बाद मैं आपको बता दूं कि बेलपत्र के जो पत्ते होते हैं भगवान शिव के ऊपर चढ़ाए जाते हैं, अगर आप उन पत्तों को नियमित रूप से तीन से चार पत्ते आप डेली चबाएं और उसके ऊपर गर्म पानी पी लें तो वो HighBp जो होते हैं वो दो महीने में आपका जड़ से ख़त्म हो सकता है। मतलब इतनी शक्ति होती है इसके अंदर। और जो ये गुदा हमने निकाल लिया है, इसके अंदर बीज और एक थोड़ा सा लिक्विड आपको दिखाई देगा, हनी के जैसा, शहद के जैसा, वो आपको निकाल के बाहर रख देना है, क्योंकि इससे थोड़ा जो शरबत है वो कड़वा हो सकता है, तो हमें ये सारा निकाल देना है। और उसके बाद निकाल के आपको इस गुद्दे को मैश करना है, वो मैं अभी आपको आगे बताती हूँ कैसे करना है। और आप वीडियो को भी साथ के साथ देखते रहें। जैसे कि मैंने आपको बताया कि गुद्दे के सारा बीज निकाल देना है और फिर एक स्पून की हेल्प से या फिर आप हाथ से भी इसको मैश कर सकते हैं और साथ के साथ पानी डालते रहें। मैंने इसके अंदर दो गिलास में पानी डालूंगी थोड़ा-थोड़ा करके, और मैश करने के बाद अच्छे से ऐसे मैश करना है ताकि हम जब इसको छानें तो इसका रेशा अलग हो जाए और इसका जो पल्प है वो छन के नीचे की तरफ आ जाए। तो उससे पहले मैं आपको बता दूं इस शरबत के क्या-क्या औषधीय गुण पाए जाते हैं। इस शरबत में जो लू लगती है गर्मियों में वो बिल्कुल भी नहीं लगेगी, क्योंकि ये बहुत ही ठंडा जूस होता है और हमारे शरीर को हाइड्रेट लगता है, हाइड्रेट रखता है, गर्मी नहीं लगने देता। और जो लूज़ मोशन लग जाते हैं, डायरिया हो जाता है, उससे भी हमें बचा के रखता है। और ये गैस कब्ज की समस्या से राहत दिलाता है। और जो नई माएँ होती है जिनको बच्चा हुआ है उनके शरीर में दर्द होता है उससे छुटकारा दिलाता है। और दूध जो फीडिंग करवाते हैं, फीड करवाते हैं, वो दूध अच्छी मात्रा में बनने में हेल्प करता है। ये देखिए, आपने जब पानी डाल के पल्प को मैश कर लिया था, अब हम उसको छान रहे हैं ताकि जो रेशा है वो ऊपर निकल जाए और जो पल्प है, जूस है, वो नीचे निकल जाए। इसको आप जैसे मर्जी पी सकते हैं। और इसके अंदर अगर आपको चीनी मिलानी है तो चीनी मिला ले, नहीं तो आपको नहीं मिलानी तो आप बिना चीनी के भी पी सकते हैं। मैंने एक मिक्सर जार लिया है और उसके अंदर थोड़ी सी चीनी डाल ली है।
आप गुड़ भी डाल सकते हैं या फिर देसी खांड भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसको थोड़ा मिक्सर जार को ग्राइंड कर लेंगे और जो जो हमने ग्राइंड किया है, ये देखिए ग्राइंड कर लिया और इसको बाकी के जूस में मिला लेंगे ताकि पूरे में इक्वल क्वांटिटी में मीठा हो जाए। अगर आपके पास बड़ा मिक्सचर जार है तो आप पूरे जूस के अंदर एक साथ मीठा मिला सकते हैं और अगर आपको ठंडा पीना है तो आप इसके अंदर थोड़ी सी आइस क्यूब डाल दें और इसको सर्व करने के लिए रेडी हो जाए। तो मैं आपको बता दूं, ये जूस बड़ा ही टेस्टी लगता है और खून साफ़ करने में सहायता सहायता करता है। हमारा जो ब्लड है उसको क्लीन करता है, कैंसर से बचाता है। मतलब इसके अंदर इतने ज़्यादा गुण होते हैं कि मैं आपको बता भी नहीं सकती। शायद इसलिए भगवान शंकर के लिए ये पूजा जाता है। तो हमें इसको गर्मियों में अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, बच्चों को भी पिलाना चाहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।